और अभी आप आपको हम बता दें कि जो बातें हो रही हैं लगातार शिक्षक बहाली के विषय पर और तीसरे फेज की बहाली से लेकर दूसरे फेज की बहाली, यानी दोनों फेज की बहाली पर आपको अपडेट करा दें। पहले आपको बता दें कि टी आर ई वन में जो केस हुआ है, जो केस दर्ज हुआ है, उसकी एक दो सुनवाई हुई है और आगे कुछ भी अपडेट होगा। कहने का मतलब कि सप्लीमेंट्री रिजल्ट को लेकर जिस तरह के घमासान मचा था और उसमें दर्जनों याचिका दायर हुई थी। टी आर ई वन में केस जो दर्ज हुआ है उस पर सुनवाई हुई है, आपको सबको पता है। और एक दो हियरिंग के बाद जो अपडेट होगा, जो काफ़ी प्रमुखता से आएगी, उस पर आपको हम अपडेट करा देंगे। अभी आपको हम बात करने जा रहे हैं T R E one, T R E two की सप्लीमेंट्री रिजल्ट को लेकर। और दो तीन दिन से काफ़ी व्यस्त थे पर्सनल काम से, लेकिन कई लोगों का फ़ोन कॉल और मैसेज लगातार आ रहा है कि टी आर ई टू में सप्लीमेंट्री रिजल्ट के नाम पर कुछ नहीं हुआ। जैसा कि साथियों सबको पता है कि शिक्षा विभाग ने चौदह हज़ार सात सौ पदों की जो सूची BPSC को भेजी कि आप सप्लीमेंट्री रिजल्ट की तैयारी करें, और सप्लीमेंट्री रिजल्ट के संदर्भ में जो ट्वीट था BPSC चेयरमैन सर का, उनका भी लगभग इसी संदर्भ में था कि हमने सप्लीमेंट्री रिजल्ट की तैयारी कर दी है और जल्द ही इसका प्रकाशन भी किया जाएगा। परंतु एक महीने बीत जाने के बाद भी इस तरह का जब प्रकाशन, रिजल्ट का प्रकाशन नहीं हुआ, तो चिट्ठी शिक्षा विभाग ने निकाला कि वो जो सूची भेजी गई थी BPSC को, वो वापस ले ली गई है। और सारे मामलों को लेकर इस तरह की चीज़ें फैलाई गई, इस तरह की चीज़ें हुई सामने कि अब जो है तीसरे फेज की बहाली में सीटों को जोड़ा जाएगा। तो क्या सप्लीमेंट्री रिजल्ट और ड्रॉप आउट स्टूडेंट और फर्जीवाड़ा, क्या इन सब मामलों को लेकर जितनी गंभीरता से विभाग और आयोग काम कर रही थी, ये सबको पता है कि किस तरह से काम हो रहा था। तो सप्लीमेंट्री रिजल्ट में चौदह हज़ार सात सौ पर सिर्फ मल्टीपल रिजल्ट की मैं बात कर रहा हूँ, जो एक लाख बीस हज़ार पदों पर सेकेंड फेज की बहाली में वैकेंसी निकली और लगभग बिरानवे तिरानवे हज़ार लोगों ने ही ज्वाइन किया। उसमें ये सरकार का दावा है, ये विभाग का जो आंकड़ा है उसके उसकी मैं बात कर रहा हूँ। और फर्जीवाड़ा जो हुआ उस पर वो कुछ नहीं बोल रहे हैं। बड़े पैमाने पर लोग बहाल हुए, उसको आप बाहर का रास्ता दिखा रहे हैं कि जो, जो सीट वैकेंट हो गई उसके जगह पर आप कुछ नहीं कर रहे हैं। मल्टीपल रिजल्ट, एक लोगों का रिजल्ट कई जगहों पर हुआ, टीजीटी में, पीजीटी में, टीआरई में, सब जगह। तो जो, जो व्यक्ति अगर एक जगह ज्वाइन करेगा तो सीटें तो खाली रह गई। तो उन जगहों पर मल्टीपल रिजल्ट के नाम पर जो डाटा आया चौदह हज़ार सात सौ पदों पर, उन पदों पर रिजल्ट के प्रकाशन में आपको हम बता दें कि धांधली हुई नहीं हुई, सारे विषयों पर हम लोग अब माननीय उच्च न्यायालय जाने के तैयारी में हैं। इसलिए तीन तारीख के दिन यानी संडे को, संडे को तीन तारीख है, तीन मार्च, तीन मार्च को हम लोग एक बैठक गांधी मूर्ति गांधी मैदान के पास साढ़े दस बजे, ग्यारह बजे तक हार्डली आप लोग आ जाएंगे। दस बजे से साढ़े दस बजे तक हम लोग वहाँ पहुँचेंगे और जितनी भी चीज़ें सप्लीमेंट्री रिजल्ट में जो लोग का एक नंबर से दो नंबर, चार नंबर, पाँच नंबर, दस नंबर तक जो लोग का घट गया है, कम गया, या जो उसी पर ट्राइबेकर पर आपका रिजल्ट नहीं आया, तो चौदह हज़ार सात सौ पदों को रिजल्ट का निकाल निकालने के लिए हम लोग याचिका दायर करेंगे। इसलिए संदर्भ में जो भी डॉक्यूमेंट सर्टिफिकेट है फोटोकॉपी, वो सब लोग लेकर गांधी मूर्ति गांधी मैदान के पास आना है। ध्यान से मेरी बातों को सुने, क्योंकि बैठक बार बार आयोजित नहीं होती है। इसके पहले भी बैठक हुई थी STET appearing और उम्र संबंधी छूट को लेकर, और उम्र संबंधी छूट को लेकर आपको अपडेट लगातार दे रहे थे कि आपकी बातों से कई लोग प्रभावित हैं, कई लोग नहीं हैं। कल सदन के पटल पर माननीय सदस्य द्वारा एक मामले को उठाया गया कि जिस तरह से TRE 1 में 10 वर्ष की छूट मिली थी और TRE 2 में TRE 1 से लेकर TRE 2 तक उसका फ़ायदा हुआ था, TRE 3 में वो नहीं मिला। तो सारे मामलों को लेकर जो विधानसभा के पटल पर इस प्रश्न को उठाया गया, उसके जवाब में विभागीय मंत्री की तरफ से इस तरह का वक्तव्य दिया गया कि इस पर सरकार गंभीरता से विचार करेगी। मुझे लगता है कि अगर 10 वर्ष की छूट मिलती है तो 2-3 दिन के अंदर उसका एक नोटिस भी आ जाएगा और फॉर्म जो है अप्लाई हो सकता है। तो सारे विषयों पर कई सारे छात्रों का फ़ोन आ रहा है कि सारे मामलों पर लेकर कुछ लोगों से मुलाकात की भी संभावना है, तो शायद आज संभवतः वो लोग आ भी रहे हैं। तो इस मामले में फिर आपको अपडेट करा दे देंगे कि क्या आगे होने वाला है। लेकिन इतना ज़रूर है कि सप्लीमेंट्री रिजल्ट को लेकर संडे को यानी 3 तारीख को बैठक होने वाली है और TRE 2 से लेकर TRE 3 तक जो STET appearing से लेकर और 10 वर्ष की छूट की मांग को लेकर जो मामला था उसको लेकर भी कई लोगों से मुलाकात की, लगभग पचास साठ लोग जो है मुझे लगातार कॉल मैसेज कर रहे हैं, तो वो लोग भी आ रहे हैं पटना और आज मुलाकात की संभावना है। तो मुझे लगता है कि STET appearing और 10 वर्ष की छूट की मांग हमारी बिल्कुल जायज़ थी, लेकिन सरकार ने इसको गंभीरता से नहीं लिया। पहले महागठबंधन की सरकार टाल मटोल कर रही थी, आज एनडीए की सरकार, वही एनडीए की सरकार जो लगातार शिक्षक अभ्यर्थियों के मामले पर सड़क पर में, में, में भी आंदोलन किया था, सदन में भी उठाया था। और जब आप सरकार में हैं, सत्ता में हैं, तो आप छात्रों और युवाओं की बात को दरकिनार कर रहे हैं, चाहे वो सम्राट चौधरी हो, चाहे विजय सिन्हा हो, चाहे सुशील मोदी हो, और जितने भी कार्यकर्ता, विधायक, सांसद, सभी लोग ने बखूबी सप्लीमेंट्री रिजल्ट के नाम पर और STET appearing और 10 वर्ष की छूट पर वो लगातार बोल रहे थे। लेकिन अब जो सरकार में है तो आपकी चुप्पी किस तरह इशारा करती है, आप बात को समझ सकते हैं। तो साथियों, हम लोग बिल्कुल काम कर रहे हैं, आपको भरोसा दिलाते हैं कि काम होगा और निश्चित रूप से लगातार जिस तरह से चीज़ें हो रही है बिल्कुल हम लोग उस पर अडिग हैं। और जिस तरह के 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 पाठक का प्रकरण चल रहा है, राजभवन से टकराव, शिक्षा विभाग द्वारा पत्र जारी होना, फिर उसी पत्र को फर्जी करार देना, आप समझ सकते हैं कि कन्हैया श्रीवास्तव का एक पत्र जारी हुआ था स्कूल की टाइमिंग के लेकर कि 10 बजे से साढ़े चार बजे तक 10-15 मिनट पहले आएंगे। वो सारे चीज़ों पर अब ये कहा जा रहा है कि वो फर्जी वायरल पत्र है। तो आप समझ सकते हैं कि किस तरह के टकराव की स्थिति माननीय मुख्यमंत्री के वक्तव्य के बाद भी के के पाठक की तुगलकी फरमान, इस तरह की चीज़ें सामने आ रही है। आप समझ सकते हैं चीज़ की कहाँ से कहाँ तक मामला को ले जाया जा रहा है। तो सारे मामलों पर आपको हम सप्लीमेंट्री रिजल्ट के लिए बैठक 3 तारीख को, 3 मार्च को है, 10:30 बजे तक सभी को आ जाना है। और दूसरी जो STET appearing और 10 वर्ष की छूट को लेकर जो विधानसभा के पटल में जो प्रश्न उठाया गया है, सभी के संदर्भ में आपको हम अपडेट करा देंगे। ठीक है साथियों, धन्यवाद, जय हिंद।